कम मार्जिन से हारे हैं, इसकी हम लोग समीक्षा करेंगे। 3 स्टेट में भाजपा की सरकार बनने जा रही है और केंद्र में भी भाजपा की सरकार, एनडीए की सरकार बनने जा रही है।
nitish kumar को ऑफर मिल गया उप प्रधानमंत्री बनने का।
देखिए, ऑफर ऐसे आते रहता है, ऑफर आने पर हम लोग नहीं जाते हैं। माननीय मुख्यमंत्री हैं, हमारे सम्मानित नेता हैं, एनडीए के साथ में हैं और एनडीए के साथ में रहेंगे।
400 का आंकड़ा जो है वो आप लोगों ने नहीं पार।
देखिए, ये 400 का आंकड़ा चल रहा था, चुनावी आंकड़ा रहता है, लेकिन देश के जनता को धन्यवाद है, पुनः मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे।
2024 लोकसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं, लेकिन पिछली बार की तुलना में bjp को इस बार कम सीट मिली है। पूरे देश की बात करें या बिहार की बात करें, बिहार में 5 सीट कम जीत दर्ज की है, तो वहीं यूपी में भी काफ़ी सीटों पे हार का सामना करना पड़ा है। लेकिन इन तमाम सवालों को लेकर के बिहार bjp के तमाम बड़े नेता, बिहार bjp के प्रदेश अध्यक्ष, बिहार सरकार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा और बिहार सरकार के जो मंत्री हैं नीरज बबलू, इन तमाम सवालों को लेकर के क्या कुछ कह रहे हैं, सबसे पहले आप वो सुने।
बिहार के लोगों ने और देश के लोगों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसके लिए धन्यवाद देते हैं। और बिहार के लोगों ने तो विशेष प्रेम दिखाया है, जिसके लिए भी धन्यवाद।
सर 5 सीट पर हार हुई है।
देखिए, देश बिहार की जनता पूरी तरह से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को आशीर्वाद दिया है और शाहाबाद के अंदर हम बहुत कम मार्जिन से हारे हैं, इसकी हम लोग समीक्षा करेंगे। लेकिन आज 30 सीट एनडीए बिहार के अंदर जीती है। देश की जनता, बिहार की जनता फिर इस बार प्रधानमंत्री बनाने का जनादेश एनडीए गठबंधन को दिया है। मैं आभार और धन्यवाद व्यक्त करता हूं। और ये दूर तक तीन तीन स्टेट में bjp की सरकार बनने जा रही है, तो पूरे देश के अंदर जनादेश देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के गारंटी पर है कि 3 स्टेट में भाजपा की सरकार बनने जा रही है और केंद्र में भी भाजपा की सरकार, एनडीए की सरकार बनने जा रही है।
लालू यादव की बेटी चुनाव जीती है, लालू यादव की बेटी चुनाव जीती, केंद्रीय मंत्री आर के सिंह हार गए, क्या कहिएगा?
मैं बता दूं
छोड़िए, हटाइए हाथ।
कि बिहार के अंदर जितने भी नकारात्मक माहौल बनाया गया, उसके बाद भी बिहार की जनता का जो स्नेह आशीर्वाद मिला है, पूरी तरह से उनके प्रति आभार और धन्यवाद व्यक्त करते हैं। और एनडीए गठबंधन एक बेहतर प्रदर्शन किए हैं और आगे और बेहतर होगा।
केंद्रीय मंत्री की हार हुई आरके सिंह की, क्या कहेंगे?
परिणाम आया है, जनता को धन्यवाद है। और तीसरी बार माननीय प्रधानमंत्री जी फिर से प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं मोदी जी। बस
400 का आंकड़ा जो है वो आप लोगों ने नहीं पार।
देखिए, ये 400 का आंकड़ा चल रहा था, चुनावी आंकड़ा रहता है, लेकिन देश के जनता को धन्यवाद है। पुनः मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे, ये देश के लिए बड़ी बात है। और देश हमारा माननीय मोदी जी के नेतृत्व में काफ़ी आगे जा रहा है, हम विश्व गुरु बनने वाले हैं, ये सारा तय है।
बिहार में बिहार में
नीतीश जी फिर से गेम चेंजर बनने जा रहे हैं।
देखिए, ऐसा कुछ नहीं, नीतीश जी का पूरा पूरा सम्मान है, वो हमारे साथ हैं, एनडीए के हमारे सम्मानित नेता हैं, उनका पूरा सम्मान है और उनके दिशा निर्देश पर ही आगे का भी काम होगा।
बिहार से 40 मिलने वाला था, उसमें भी
देखिए, ये जनता को हम लोग बार बार करें धन्यवाद है। हम लोग उम्मीद कर रहे थे कि 2-3 सीट घटेंगे, लेकिन थोड़ा ज़्यादा घटे हैं, तो फिर जहां घटे हैं समीक्षा होगा और बाकी जो कमी है हम लोग उसको पूरा करेंगे।
नीरज जी, nitish kumar को ऑफर मिल गया उप प्रधानमंत्री बनने का,
देखिए, ऑफर ऐसे आते रहता है, ऑफर आने पर हम लोग नहीं जाते हैं। माननीय मुख्यमंत्री हैं, हमारे सम्मानित नेता हैं, एनडीए के साथ में हैं और एनडीए के साथ में रहेंगे।
तो क्या nitish kumar को
चाहे कोई भी सम्मान, कोई भी ऑफर दे, एनडीए के साथ में।
तो आपने सुना क्या कुछ कहना था, उनका कहना था कि देखिए जितनी ज़रूरत है उससे अधिक सीट एनडीए जीत गई है और तीसरी बार मोदी सरकार बनने जा रही है। 400 पार का जो नारा दिया गया था इसलिए दिया गया था कि ताकि कार्यकर्ताओं में उत्साह रहे, लेकिन जो भी जनादेश मिला है उसका हम सम्मान करते हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री हार गए हैं, कई सांसद हार गए हैं, इसको लेकर के उन्होंने कहा कि देखिए जनता का सम्मान करते हैं, जो हमें जनादेश मिला है उसकी जो है खुशी है और तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वो बनने जा रहे हैं। कमलेश कुमार, Live Bihar.